Hello, welcome to Simplified Science and मैं हूँ दिव्या। आज का टॉपिक है phyllotaxy या phyllotaxis. बहुत इजी टॉपिक है, आपने एक बार ये वीडियो ध्यान से देख ली तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो चलो समझते हैं क्या होती है phyllotaxy. तो phyllotaxy, जहाँ भी ये फिल वर्ड आ जाता है उसका मतलब होता है कहीं लीफ की बात हो रही है। जैसे हमने क्लोरोफिल पढ़ा था तो उसमें भी कहाँ क्लोरोफिल होता है, लीव्स में। जैसे हम फिलोक्लैड पढ़ते हैं तो जहाँ भी फिल वर्ड आ जाता है वहाँ हम बात कर रहे होते हैं लीफ की। और टैक्सी से मतलब है किसी चीज़ का अरेंजमेंट। तो यहाँ अरेंजमेंट ऑफ लीफ की बात हो रही है, किस पर, stem पर या ब्रांचेस पर। तो ये तो मतलब है phyllotaxy का कि stem और ब्रांचेस पर किस तरह से लीव्स का अरेंजमेंट होता है वो कहलाती है phyllotaxy. अब phyllotaxy क्यों ज़रूरी है? जिससे कि प्रॉपर सनलाइट का एक्सपोजर मिले लीव्स को और प्रॉपरली फोटोसिंथेसिस हो। तो phyllotaxy क्या है? अरेंजमेंट है लीफ का stem या ब्रांचेस पर। क्यों ज़रूरी है? जिससे कि फोटोसिंथेसिस का प्रोसीजर प्लांट्स में सनलाइट के एक्सपोजर से अच्छे से हो सके। तो phyllotaxy होती है तीन तरह की टाइप्स में हम पढ़ते हैं। फर्स्ट है Alternate और स्पाइरल, सेकंड है Opposite और थर्ड वन है Whorled. तो Opposite के भी दो टाइप्स होते हैं, superimposed और decussate. तो चलो एक एक करके डिटेल में इनके टाइप्स को समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Alternate या spiral phyllotaxy की। तो Alternate या spiral phyllotaxy में सबसे पहले ध्यान देने वाली बात यह होती है कि एक ही लीफ एक बार में नोड से इमर्ज होती है। तो मान लेते हैं ये एक ब्रांच है और इस पर ये नोड्स हैं, तो इन नोड से एक बार में एक ही लीफ निकलेगी और एक एक तरफ निकलेगी, दूसरी उसके दूसरी साइड निकलेगी। इस तरह से इसमें अरेंजमेंट होता है जिसे हम Alternate या स्पाइरल कहते हैं, क्योंकि ये स्पाइरल की तरह दिखता है। अब बाद में आपको इन नोड से और लीफ निकलती दिखाई दे सकती है, ये क्योंकि लीफ की एक्सिलरी बड होती है तो यहाँ से फिर बाद में और भी लीव्स निकल जाती है या कभी-कभी फ्लोरल बड भी निकल आती है। तो इस तरह से Alternate या स्पाइरल में लीफ का अरेंजमेंट होता है। तो इसके examples है चाइना रोज, सनफ्लावर, मस्टर्ड और बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल इसका पीपल भी है। तो इन सभी प्लांट्स में, ट्रीज में आपको ये वाली spiral phyllotaxy देखने को मिलेगी। तो चलो हम चाइना रोज का देखते हैं एक एग्जाम्पल कैसी दिखती है ये वाली phyllotaxy. तो ये देखो, ये है एक चाइना रोज़ या जिसे हम हिबिस्कस भी कहते हैं। तो इसमें होती है Alternate या फिर spiral phyllotaxy. तो ये है नोड्स और इसमें एक तरफ निकल रही है एक लीफ। अब आप देखो नेक्स्ट लीफ उसके दूसरी साइड है और उससे नेक्स्ट उसके दूसरी तरफ। तो इसी तरह स्पाइरल बनाती हुई इसमें लीव्स निकलती हैं।
तो इसमें एक नोड पर एक लीफ निकलेगी एक तरफ और दूसरी नोड पर दूसरी निकलेगी दूसरी तरफ। तो इस तरह से इसमें लीफ निकलती हैं नोड से। ये है Alternate या spiral phyllotaxy हिबिस्कस में।
तो नेक्स्ट है Opposite phyllotaxy. हमने Alternate में देखा कि एक लीफ एक बार में एक नोड से निकलती है, लेकिन Opposite में हमेशा लीफ पेयर में निकलती हैं, मतलब दो लीव्स एक साथ निकलेंगी या फिर पेयर में लीव्स निकलती हैं। तो इस तरह की phyllotaxy को हम बोलते हैं Opposite phyllotaxy. अब ये भी होती है दो तरह की, Opposite superimposed और दूसरी Opposite decussate. तो superimposed का मतलब होता है किसी भी चीज़ को सुपर इम्पोज कर लेना, मतलब उसको कवर कर लेना। तो मान लो ये एक ब्रांच है और ये इसकी नोड्स है, तो फर्स्ट अगर लीफ निकल रही है इधर से तो दूसरी भी बिल्कुल वैसे ही उसको कवर करती हुई निकलेगी। तो इस तरह की phyllotaxy मिलती है गुआवा में, जिसमें आप Opposite superimpose देखोगे, मतलब लीव्स को एक दूसरे के ऊपर कवर करते देखोगे। दूसरे टाइप की phyllotaxy को हम बोलते हैं Opposite decussate. Decussate का मतलब होता है किसी भी चीज़ को क्रॉस करना या उसको इंटरसेक्ट करना एक्स लेटर बनाते हुए। तो इस तरह से जो phyllotaxy होती है उसको हम Opposite decussate कहते हैं। जैसे आप मानो ये एक ब्रांच है और ये हैं दो नोड्स, तो अगर एक लीफ का पैर निकल रहा है इधर से तो दूसरा पैर निकलेगा दूसरी तरफ से इस तरह से। तो आपको लीफ कुछ इस तरह से दिखाई देंगी। इसमें एक दूसरे को क्रॉस करती हैं, लेकिन क्या बना के, लेटर एक्स बना के। तो इस तरह की phyllotaxy हम देखते हैं कैलोट्रोपिस में। तो चलो देखते हैं कि ये दोनों phyllotaxy कैसी दिखती है गुआवा और कैलोट्रोपिस के एग्जाम्पल में।
तो ये है गुआवा का एक प्लांट जिसमें हम देखते हैं Opposite superimposed phyllotaxy. तो गुआवा में हमेशा Opposite superimposed phyllotaxy में दो लीव्स एक साथ निकलेंगी। तो जैसे आप देख भी सकते हो कि इस वाली ब्रांच पे दो लीव्स एक साथ एक नोड से निकल रही हैं, हर नोड से दो लीव्स निकल रही हैं और कैसी दिख रही हैं, एक दूसरे को सुपर इम्पोज मतलब कवर करती हुई। तो ये है गुआवा में Opposite superimpose, जिसमें एक नोड से दो लीव्स निकलती हैं और एक दूसरे को कवर करती दिखाई देती हैं। तो हमने देखी ये superimposed. अब हम नेक्स्ट बात करते हैं Opposite decussate की, जो होता है कैलोट्रोपिस में। ये देखो, ये एक कैलोट्रोपिस का प्लांट है जिसमें हम देखेंगे decussate phyllotaxy. तो आप ये लीव्स देखो, जो पहली ऊपर की लीव्स है ये इस तरफ है और दूसरी उसके राइट एंगल पर मतलब क्रॉस बनाती हुई निकल रही है, और उससे नीचे वाली आप देखो तो वो पहली वाली का क्रॉस बना रही है। तो इस तरह, फिर इस तरह और फिर इस तरह। तो ये है decussate जिसमें क्रॉस बनाती हुई लीव्स निकलती है एक नोड से दो। अब आप देखो ये दूसरा वाला पेयर मैं आपको दिखाऊं तो बिल्कुल इसमें साफ राइट एंगल बन रहा है। तो ये थी कैलोट्रोपिस में Opposite decussate phyllotaxy.
अब नेक्स्ट हम बात करेंगे वर्ड Phyllotaxy की। तो अभी तक जो हमने देखी थी Phyllotaxy Alternate में एक लीफ निकल रही थी, Opposite में दो लीव्स एक साथ निकल रही थी। अब वर्ड में क्या होता है, ग्रुप ऑफ लीव्स निकलती हैं नोड से। तो मान लो ये एक ब्रांच है, एक नोड यहाँ है और दूसरी नोड बाद में यहाँ निकलेगी, तो यहाँ पर से जो लीफ निकलेंगी वो इस तरह से आपको दिखाई देंगी। तो इसका एग्जाम्पल होता है एल्स्टोनिया, जैसे आप यहाँ पिक्चर में भी देखो और मैं आपको दिखाती भी वीडियो में कि किस तरह से दिखती है एल्स्टोनिया की ग्रुप में निकली हुई Phyllotaxy.
तो ये देखो, ये है एल्स्टोनिया में ग्रुप में निकलने वाली या वर्ल्ड Phyllotaxy जो हम देखते हैं एल्स्टोनिया या एलामेंडा में भी। तो आप जितनी भी लीव्स देखोगे एक साथ निकल रही हैं और बंच में निकल रही हैं। तो ये देखो न्यू लीव्स यहाँ से निकली हैं अभी नोड से, और इनमें सब में आप देखो तो सारी लीव्स जो है वो बंचेस में दिख रही हैं। एक एक नोड से निकलने वाली सारी लीव्स आपको पाँच से सात दिख रही होंगी, तो वो सब एक बंच में है। तो इस तरह क्लस्टर में निकलने वाली Phyllotaxy को हम बोलते हैं वर्ड Phyllotaxy.
तो हमने बात की Phyllotaxy मतलब arrangement of leaves on branch या stem पर। तो ये होती है तीन तरह की, फर्स्ट Alternate और स्पाइरल, सेकंड Opposite और थर्ड वन वर्ड। अब Alternate और स्पाइरल में एक नोड से एक ही लीफ निकलती है एक बार में और दूसरी उसके Opposite या Alternate निकलती है। Opposite होते हैं दो तरह के, इसमें दो लीव्स निकलती है एक बार में, और ये होते हैं दो तरह के superimposed, मतलब एक दूसरे को कवर करती हुई लीव्स निकलती हैं, और दूसरा decussate, एक दूसरे के राइट एंगल पे लीव्स निकलती हैं या क्रॉस बनाती हुई लीव्स निकलती हैं। वर्ल्ड में एक साथ कई सारी लीव्स आपको निकलती दिखाई देंगी। तो इनके examples हैं Alternate और स्पाइरल का चाइना रोज या पीपल, superimposed का guava, decussate का calotropis और वर्ड का Alstonia या एलामेंडा। तो ये थी Phyllotaxy. आई होप आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर हाँ तो मैं आपको ये प्लांट दिखा रही हूँ जिसे हम मधुमालती या रंगून क्रीपर भी कहते हैं। तो इसमें मुझे देख के बताओ कि आपको कौन सा लीफ अरेंजमेंट या Phyllotaxy समझ में आ रही है। नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, मैं इसका आंसर पिन कर दूंगी कमेंट सेक्शन में, आप देख सकते हो। So that's it for this video. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल पर नए हो तो please do like share and subscribe the channel. Friends के साथ शेयर करो। Thanks for watching.